Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा स्वागत है। I hope आप सब खुश हो, हेल्दी हो, अपना ख्याल रख रहे हो। आज हम लोग देखने वाले हैं दैट आपका नेक्स्ट 24 आवर्स कैसा बीतेगा। एंड ये एक बहुत ही जनरल रीडिंग है, प्लस ये एक टाइमलेस रीडिंग है। तो पहला बात, आप इसे कभी भी देख सकते हैं, कोई टाइम यहाँ पे स्पेसिफिक नहीं है। जब भी देखे, आने वाला जो 24 घंटा होगा उस समय से शुरू कर कर ये आपको रेजोनेट करना चाहिए, ठीक है। एंड ये जनरल रीडिंग है तो जितना रेजोनेट करे उतना ही लीजिए, कोई भी मैसेज को अपने ऊपर फोर्स बिल्कुल मत करना। एंड मेरे बारे में सारा कुछ इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ मिलेगा, आप चाहे तो जाकर वहाँ से देख सकते हैं। Let us see what is coming for the collective. Next 24, we have ego number 15, the illusion of being trapped, placing too much importance on material items, getting caught up in fear and worry. Okay, what else is there? Release number 13, let go of the past, an ending that makes way for new opportunities, time to move on. The Hermit, find or be a mentor. Take a break from society, a commitment to your spiritual growth. See, यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही स्पेसिफिक है, बहुत ही स्पेसिफिक है। एंड अगर आप देखेंगे इतने सारे कार्ड्स में से आपके लिए जो कार्ड्स निकल रहे हैं they are all purple या violet. So this is telling me that this is something related to your crown chakra, आपका इंट्यूशन, आपका स्पिरिचुअल पावर्स, आपका स्पिरिचुअल या इनर ग्रोथ के बारे में स्पिरिट आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। Because I feel like collective यहाँ पे आपको डेफिनेटली यहाँ पे कुछ रिलीज करने के लिए बोला जा रहा है। The last card is Nine of Spring. Protect the fruits of your labor, prepare for possible challenges that lie ahead, environmental conservation. ठीक है, लिसन, जैसा कि मैं कह रही थी कि यहाँ पे क्लियरली बोला जा रहा है टू रिलीज समथिंग जो आपके लिए नहीं है, to let go of something जो आप जकड़ के बैठे हो because आपका कोई फॉल्स बिलीफ है इस चीज़ के ऊपर। आप कुछ बिलीफ करते हो बस क्योंकि आपको वो बिलीफ, आपका वो थॉट, आपका वो नज़रिया आपको कंफर्ट प्रोवाइड करता है। आप चेंज से डर रहे हो, अगर कॉन्शियसली नहीं तो ये सबकॉन्शियसली हो सकता है। आप कुछ चेंज होने नहीं दे रहे हो, आप चेंज को बार बार ब्लॉक कर रहे हो। आपको लग रहा है कि आपके कंफर्ट जोन से आप नहीं निकल सकते, या ये भी सच है कि आप अपने कंफर्ट जोन में भी कंफर्टेबल नहीं हो because आप चीज़ों को आउटग्रो कर चुके हो। It is time to move on, it is time to step out. आप जहाँ पर भी हो ज़िंदगी में, वहाँ पर उस जगह पर जो भी आपका कारमा था, जो भी कुछ आपको करना था, सीखना था, देना था, लेना था, वो हो चुका। Now it's time to move to the next chapter. लेकिन कॉन्शियसली हो चाहे सबकॉन्शियसली हो, आप उस मूवमेंट से डर रहे हो, आप उस मूवमेंट को काइंड ऑफ नेगेटिवली देख रहे हो। आपको लग रहा है कि ये चेंज, ये ट्रांसफॉर्मेशन, ये मूवमेंट, चाहे वो आउटर सराउंडिंग में हो या स्पिरिचुअली हो या आपके अंदर इनर ग्रोथ हो, कुछ भी हो, वो बहुत डरावना है because आप अनसर्टन हो कि पता नहीं। You are holding on to something, ठीक है। कोई भी ऐसा रिश्ता, कोई भी ऐसा करियर, कोई भी ऐसा हेल्थ इशू, कोई भी ऐसा बुरा हैबिट, कोई भी ऐसा आपके लाइफ में फ्रेंड या पर्सन, कुछ भी हो सकता है। एनी टाइप ऑफ एनर्जी जिसे आप जकड़ के रख रहे हो अपनी ज़िंदगी में, बट यूनिवर्स बार बार आपको उसे रिलीज़ करने के लिए कह रहे हैं because इस चीज़ का एक्सपायरी डेट जा चुका। This is something जो अभी it's like ये आपके नए चैप्टर में नहीं आ सकता, ये चीज़, ये इंसान, ये रिश्ता, ये जो कुछ भी है, ये जॉब, ये हेल्थ इशू या what ever this is. आपको लग रहा है आप ज़िंदगी में ट्रैप्ड हो because आप कुछ ऐसे चीज़ों से जुड़े हुए हो जो एक जगह पर रुका हुआ है। आप एक ऐसे जॉब में हो जो आपको आगे बढ़ने नहीं देता, आप एक ऐसे रिलेशनशिप में हो जो आपको एज अ पर्सन फ्रीडम नहीं देता, आप एक ऐसे एनवायरनमेंट में रह रहे हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लॉकेजेस है आपके रास्ते पे, जहाँ पे आपको कुछ भी करने से पहले बहुत सारा प्रॉब्लम झेलना पड़ता है, बहुत सारा नेगेटिविटी का सामना करना पड़ता है, whatever it is. So it's like ऐसा नहीं है कि आप रुके हुए हो, आपके हालात आपको रोक रहे हैं, आपके रिश्ते आपको रोक सकते हैं, आपका माइंडसेट आपको रोक सकता है, आपका डर आपको रोक सकता है। It's not like आप as a soul, as a person आप ज़िंदगी में अटके हुए हो, रुके हुए हो एंड आप थम गए हो, आप आगे नहीं बढ़ सकते। ये माइंडसेट से निकलना बहुत ज़रूरी है। It's not telling you कि आप अपने ड्रीम्स को छोड़ दीजिए, it's not telling you कि आप अपने, but it's telling you that whatever is bringing you back, whatever is pulling you down, आप उस चीज़ को छोड़ने की कोशिश कीजिए।
पास्ट, स्पेशली आपके पास्ट से रिलेटेड किसी भी चीज़ को आप अभी भी होपफुली देख रहे हो that it's not the past, या अभी भी फ्यूचर है इसमें, या अभी भी प्रेजेंट है इसमें। आप पास्ट में जीने की कोशिश कर रहे हो, बट यूनिवर्स is saying कि आपके सामने इतने सारे न्यू अपॉर्चुनिटीज़ है, अगर आप देखो तो आपको समझ में आए। इस वक्त कोशिश कीजिए उस फूल एनर्जी में रहने की। फूल कार्ड जिन लोगों को पता है, it's like the adventurous person जिसे कुछ नए चीज़ें सीखना है, जिसे लाइफ में आगे बढ़ना है, जिसके मन में बहुत सारे सपने हैं, जो रिस्क, कैलकुलेटेड रिस्क लेने से नहीं डरता। आपको उस एनर्जी में रहना चाहिए। आप डरे हुए हो, सहमे हुए हो, आप हर चीज़ को इतना ज़्यादा कैलकुलेट कर रहे हो, ओवर थिंक कर रहे हो, आपको लग रहा है नहीं इसे ऐसे होना पड़ेगा, उसे वैसे होना पड़ेगा, मेरा पास्ट ऐसा था, पता नहीं फ्यूचर कैसा होगा। डर, fear, feeling trapped, that is the energy जो मुझे मिल रहा है आज। ऑल्सो बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है आपके माइंड में। हमेशा कुछ करने से पहले आपको यही लगता है कि ये मुझसे नहीं हो पाएगा, मैं इतना लकी हूँ ही नहीं, मेरे लाइफ में ये चीज़ होगा ही नहीं। ऑलवेज आपका नरेटिव जो है वो नेगेटिव हो गया है। <clears throat> कोशिश कीजिए कि पॉजिटिव एफर्मेशंस आप सुने। यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे एफर्मेशन वीडियोस मिलते हैं, आप वो सुन सकते हैं। आप खुद अपना एफर्मेशन खुद बना सकते हैं, लिख सकते हैं। बेसिकली अपने सबकॉन्शियस माइंड को रीप्रोग्राम कीजिए। ये जो नेगेटिव चीज़ों में आप डूब गए हो, उस जगह से अपने आप को पॉजिटिव चीज़ों में डुबाने की कोशिश कीजिए। Mindset is the main thing here. आप अपने माइंडसेट को जैसे प्रोग्राम करेंगे, आपका लाइफ में वैसे वैसे चेंजेस आएगा। माइंडसेट फिलहाल नेगेटिवली प्रोग्राम्ड है। आप जैसे उसे पॉजिटिव में बदलते हो, आप देखोगे कि ऑटोमेटिकली चीज़ें कैसे पॉजिटिवली शिफ्ट हो रहा है आपके लाइफ में। आपको कुछ खास करने की भी ज़रूरत नहीं है। For some I feel like इस 24 घंटे में आप थोड़े से स्टक महसूस करेंगे आपके करियर में, आपके लव लाइफ में, डे टू डे ज़िंदगी में। आपको ऐसा लग सकता है कि आप जो करने की कोशिश कर रहे हो वो सडनली लाइक वो पूरा आप कर नहीं पा रहे हो। अगर आप 10 काम का लिस्ट बना रहे हो तो मे बी बस आप 5 ही कर पा रहे हो, 2 कर पा रहे हो। And universe saying that's okay. Next 24 hours ये चीज़ के ऊपर फोकस कीजिए कि आप कैसे अपने जो पेंडिंग चीज़ें हैं, जहाँ जो चीज़ें बिगड़ा हुआ है लाइफ में, जो आपको सुधारने हैं, पेंडिंग है काम, उसे आप पहले फिनिश कीजिए, ठीक है। आप अपना नज़र रखिए नए प्रोजेक्ट्स के ऊपर, आपको आगे क्या करना है, आगे कैसे बढ़ना है, नए अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, लाइफ को नए सिरे से कैसे शुरू कर सकते हैं, कैसे अपने आप को पॉजिटिव बना सकते हैं। आपका मेन फोकस उस पर होना चाहिए। पर अगर आपको लग रहा है कि मैं नहीं कर पा रहा कुछ, या मैं अटक गया हूँ यहाँ पर, या फिर मैं चाह के भी कुछ चेंज नहीं हो रहा है मेरे सराउंडिंग्स में, तो आप क्या कर सकते हैं, जो पेंडिंग काम बाकी है आपका, आप पहले वो कीजिए।
कुछ भी काम हो सकता है, घर का काम हो सकता है, अपने आप का कुछ, अपने आप में सेल्फ डेवलपमेंट का कुछ हो सकता है, कोई छोटा मोटा चेंज जो आप अपनी ज़िंदगी में बहुत समय से करने की कोशिश कर रहे थे बट नहीं कर रहे थे, आप किसी को कुछ बोलने की कोशिश कर रहे थे, बोल नहीं पा रहे थे। अपने आप को पहले सेटिस्फाई कीजिए कि हाँ अभी आप लाइफ में अप टू डेट है। उसके लिए अगर आपको 2-4 दिन की टाइम चाहिए, आप वो टाइम लीजिए, but don't get stuck in this narrative. अगर आपको लगता है कि ठीक है मैं 2 दिन समय लेके मैं ये चीज़ों को सॉर्ट आउट कर सकता हूँ लाइफ में या कर सकती हूँ, एंड उसके बाद मैं नए सिरे से एकदम क्लियर माइंड के साथ, पॉजिटिव माइंड के साथ फिर से शुरू करूँगा, कुछ भी करियर हो या ज़िंदगी, हर रोज़ का काम हो, हर रोज़ आप कैसे माइंडसेट लेके उठते हो, कैसे काम करते हो, कैसे ऑफिस जाते हो, एवरीथिंग। तो you take that time and you change the narrative, you change the story, you change the mindset. किसी और के इंतज़ार में नहीं बैठना है, आप ही को चेंज लाना है। अगर आपको लगता है कि उस चेंज को लाने में आपको टाइम चाहिए, आप टाइम लीजिए, आप सोचिए, आप 1000 बार सोचिए, आप 10 बार सोचिए, but you have to do it, there is no other way out. ठीक है। So now I take some channeled messages and जैसा कि मैं रोज़ कहती हूँ कि अगर आपको किसी से कुछ पूछना है तो आप काइंड ऑफ अपने मन में वो पूछ सकते हैं, लाइक कोई स्पेसिफिक पर्सन आपके माइंड में है या यूनिवर्स से भी आप पूछ सकते हैं। एंड उसके लिए अगर आपको टाइम चाहिए आप वीडियो को थोड़ा सा पॉज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ channeled messages निकालने वाली हूँ so that we can see here that what is coming for the collective here. जो लोग आज इस वीडियो को देखने वाले हो या कभी भी देखने वाले हो, what will be your channeled messages from the universe and the guides, या कोई specific person जो आपके mind में है। So ask your questions. Video को pause भी कर सकते हैं। I'm going to take out some messages here and I will see what is coming. थोड़ा सा कुछ crystals if something want to take out. Is there something here? Ooh, we have two crystals. ये दो है। Okay, I'll explain that. Okay, listen. Let's start off with your messages and this energy. First of all, you know what I am feeling here is that there is a lot of energy regarding manifesting a career option या manifesting a money situation. Like आप career को peaceful बनाना चाहते हो, आप इस career में continue करना चाहते हो लेकिन peacefully. आपको ये हर रोज़ का टेंशन नहीं चाहिए, आपको ये झमेला नहीं चाहिए, आपको हर दिन पैसों के बारे में सोचने का मन नहीं करता। You want peace, you want clarity, you want serenity. आपको लगता है कि मैं इसी करियर में काम करूँगा या करूँगी, लेकिन मुझे शांति से काम करने देना पड़ेगा, मुझे अपना समय लेके मेरा काम को फिनिश करने देना पड़ेगा। मे बी आप बहुत ज़्यादा प्रेशर के अंडर है, May be आपको आपका जो भी इनकम है या आपका जो भी आप काम करते हो, अगर आप स्टूडेंट हो तो आपके जो मार्क्स है, ग्रेड्स है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ रहा है। आपको लग रहा है कि मैं जितना इनपुट दे रहा हूँ या दे रही हूँ उस हिसाब से मुझे आउटपुट नहीं मिल रहा। So there is a lot of complaint मैं कहूँगी जो आपके मन में है regarding your career and also regarding the peace, because आपको लग रहा है कि आपके करियर की वजह से आपका मेंटल हेल्थ, आपका पीस डिस्टर्ब्ड हो रहा है। Okay, connect with nature guys, ठीक है, नेचर के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए हाउएवर that is possible. आप शहर में रहते हो तो find a way out, I don't know how, but nature के साथ कनेक्ट कीजिए जितना हो सके उतना। Try to read something positive, जैसे कि एफर्मेशंस या कोई सेल्फ हेल्प बुक आप चाहे पढ़ सकते हैं, एनीथिंग जो आपको पॉजिटिविटी दे सके आपके माइंड में। Try to connect with something that is a good source of energy. कोई अच्छा डिवोशनल म्यूज़िक, कोई मेडिटेशनल म्यूज़िक या कुछ भी, कोई भी टाइप का एनर्जी हो सकता है। कनेक्ट कीजिए जो आपको आपके माइंडसेट को एक पॉजिटिव बूस्ट दे सके। Now let's see your channeled messages. The first message here is, it's all temporary, number 6. So number 6 important हो सकता है कुछ लोगों के लिए, नहीं भी हो सकता है। I am getting the Six of Cups energy. I don't know why. I feel like there is somebody here जो आपको यही बोलना चाहते हैं that whatever you are going through, like ये जो सेपरेशन है या ये जो आपका स्ट्रेस है या ये जो मे बी आप मान लीजिए फिनेंशियल प्रॉब्लम्स है, आपके हेल्थ इश्यूज है, these are temporary. And I think this is universe talking to you. I don't think ये कोई पर्सन से है, हो सकता है पर्सन से है, but this is all temporary, ठीक है। सो आपको टेम्पररी चीज़ों में अपने आप को खोना नहीं है, आपको परमानेंट का तलाश करना है। You have to see what is permanent in your life, या आपके लाइफ में क्या परमानेंट हो सकता है। Don't settle for less, that is what I am hearing. कम चीज़ों के लिए सेटल मत कीजिए, आप बहुत कुछ डिज़र्व करते हैं। अगर आप उस चीज़ को यकीन नहीं करेंगे then it's a problem, क्योंकि लोग आपको आके ज़िंदगी में ये नहीं बता के जाएंगे कि वो अच्छा आप बहुत डिज़र्व करते हैं, ये लीजिए आपका प्राइज़, ये लीजिए आपका ब्लेसिंग। नहीं, कोई नहीं करेगा ऐसा। You have to be the one to give you that prize, you have to be the one जो अपने आप को उस जगह पे लेके जा सकते हैं जहाँ पे you get what you deserve, ठीक है। We have a letter S. S से किसी का नाम हो सकता है, सरनेम हो सकता है आपका या आपके किसी स्पेसिफिक पर्सन का। We have another message here which says, Wow. <laughs> I'm so in love with you, but only if you believe. So guys, this is somebody, of course, ये कोई किसी का person है यहाँ पे, and remember the Six of Cups energy I got. I feel like यहाँ पे this is somebody who is wanting you in their life. ये person आपको चाहते हैं, like it's so clear as, like it's clear as the day. ये person आपको चाहते हैं, या तो this is an ex partner maybe, but ज़्यादातर लोगों के लिए this is a new partner. ये person या तो बहुत funny या lucky, happy go lucky type of a person है, इनकी एनर्जी ऐसी है, या तो ये आपसे उम्र में छोटे हैं थोड़े से, या फिर इनकी एनर्जी ही बहुत young at heart type of an energy है। एंड this is somebody जो आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। मे बी ये आपको आपके सेम ऑफिस में है या लोकेलिटी में या फ्रेंड सर्कल में, I don't know, but this is somebody who is very like, इनकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव है। लाइक आप जब भी इनसे मिलते हो या आप जब भी इनसे बात करते हो, आपको समझ में आता है कि हाँ, मतलब इस इंसान के अंदर कोई एटलीस्ट नेगेटिविटी या वैसे छुपा हुआ इंटेंशन एंड वो सब नहीं है। This is a very simple happy go lucky person जो लोगों को हंसाते हैं, एंटरटेन करते हैं, मज़े करते हैं, वैसे वाले। And this person is in love with you, ठीक है। सो हो सकता है कि ये आपके करंट पार्टनर है, हो सकता है कि ये आपके फ्यूचर पार्टनर है, आप, बट I feel like आप इस पर्सन को ऑलरेडी जानते हैं, ये ऑलरेडी आपके लाइफ का एक पार्ट है। सो ये आपके फ्रेंड हो सकते हैं, कलीग हो सकते हैं, क्लासमेट हो सकते हैं, या आपके करंट पार्टनर भी हो सकते हैं। And for some of you हो सकता है कि आपके एक्स पार्टनर हो, बट this is somebody जो काइंड ऑफ ऑब्सेस्ड है आपसे। This person wants to be a part of your life, this person wants to tell you that ये आपको कितना पसंद करते हैं या प्यार करते हैं या ये कितना चाहते हैं कि आप इनके लाइफ में रहे एंड काइंड ऑफ आप इनके बारे में सोचे basically. Okay, what else is there? Let's see. <laughs> Marry me. Okay, I feel this is from this person only. As I told you, this person is obsessed with you. Obsessed with you. Of course, back to back messages. So go marry this person maybe. <laughs> We have the letter, I don't know, मुझे ये C लगा, but this is also an U. So U for as an umbrella, C for cat, ऐसे C या U किसी के लिए resonate कर सकता है, maybe किसी का नाम, surname है. We have the letter D, D again, किसी से resonate हो सकता है. Maybe this is the person with that letter or something. We have Gemini. Time for some magic and mirrors. Okay, listen up. I feel like, Joe, it's all resonating right now.
जैसे कि मैं पहले आपकी रीडिंग को शुरू करने के टाइम बता रही थी दैट मुझे बहुत पर्पल नज़र आ रहा है, मुझे बहुत like I am getting this energy of the crown chakra, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ, आपका spiritual connectivity, and this is the sign here, this is the confirmation here. Spirit wants कि आप कनेक्ट करें स्पिरिट से। स्पिरिट वांट्स कि आप अपना क्राउन चक्रा के ऊपर फोकस करें, आप अपना इंट्यूशन के ऊपर फोकस करें, आप अपना थर्ड आई के ऊपर फोकस करें। Third eye and crown chakra is something जो आपको सही डायरेक्शन देगा, या फिर it's something जो आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको देगा, आप ही का crown chakra and third eye chakra. So this is a time to be spiritual. ये टाइम है to manifest. This is a time to journal. This is a time कि आप रेमेडीज़ करें, आप रिचुअल्स करें। This is a time कि आप यूनिवर्स से कनेक्ट करें, हायर पावर से कनेक्ट करें, आप रिलीजियस सेरेमनीज अटेंड करें, या आप कोई भी चीज़ जो आपको लगता है कि it's a way I connect with my positivity, it's a way I connect with the universe, आप वो करें। You are being called to do that. However, whatever ways आपको सही लगे आप कर सकते हैं। Let's see. There are other things that I need to take care of. Falling apart. I feel this is also from somebody's person here, but maybe ये वो person है जिनके साथ फ़िलहाल थोड़ा सा no contact वाला situation है। This is that person जो अभी भी आपके life में पूरी तरीके से like present नहीं है, या तो ये आते जाते रहते हैं, या तो suddenly ये गायब हो गए हैं, या there has been a breakup, separation, something. And this is somebody जो बस यही कहना चाहते हैं दैट ये अपने लाइफ में भी प्रॉपर लाइक सुकून में नहीं है। This is somebody जो अपने लाइफ में भी हज़ारों प्रॉब्लम्स झेल रहे हैं एंड गो थ्रू कर रहे हैं, एंड ये पर्सन अपना बेस्ट ट्राई कर रहे थे कि वो इस कनेक्शन को भी मैनेज कर सके या something, but this person is somebody जो फ़िलहाल थोड़ी देर के लिए इस कनेक्शन को प्रायोरिटाइज नहीं करने वाले। This is somebody जो थोड़ी देर के लिए काइंड ऑफ अपने लाइफ को पहले सेटल डाउन करने वाले हैं या अपने बारे में पहले सोचने वाले हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि ये इतना सब कुछ एक साथ में मैनेज नहीं कर सकते। सो हो सकता है कि इनके लाइफ में सच में कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ इश्यूज़ है जो इनके लिए बहुत ज़्यादा हेक्टिक है, मेंटली इनको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है problems, but this is somebody जो परमानेंटली नहीं गए हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड ऐसा कोई इंटेंशन भी नहीं है, but it's just a person जो अपनी लाइफ को थोड़ा सा सॉर्ट आउट करना चाहते हैं, मे बी कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, that depends, but वो इस वक्त रेडी नहीं है to put in work, to put in efforts.
Retreat and find the soul peace. Yeah. I think this is a message from the universe, या कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन से भी हो सकता है, and this could be this person only, because I feel like यहाँ पे यही बोला जा रहा है that this is a time to focus on yourself. This is a time not to think कि दुनिया में क्या हो रहा है and all that. This is a time you see yourself, you find yourself, you find your own happiness, you find your own growth, you find your own peace. ठीक है, आप जितना अपने साथ कनेक्ट करेंगे, अपने स्पिरिचुअल टीम के साथ कनेक्ट करेंगे, उतना ज़्यादा you will find happiness, you will find peace, you will find clarity. So जो लोग इस सेपरेशन सिचुएशन में हो, I think you need some time for yourself and stop focusing on this person right now, अभी के लिए। We have Aquarius, don't react but watch closely. Maybe यहाँ पे कोई एक्वेरियस हो सकते हैं या कोई एक्वेरियस पर्सन से डील कर सकते हैं, and this is spirit telling you that whatever is happening, maybe बहुत ज़्यादा अनक्लियर है, फॉगी विजन है आपका, you are not sure. So जब आप श्योर नहीं होते हो, it's the best कि आप रिएक्ट ही ना करो, it's the best कि आप कुछ देर के लिए साइलेंट रहो, आप बस देखो, आप बस ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है। Let the universe handle it, let the universe show you the reality. हम लोग कभी कभी जब कुछ समझ में नहीं आता है तो अज्यूम करने लगते हैं कि अच्छा तो फिर ये ऐसा है, वो वैसा है, because we don't know, we assume, and आधा स्टोरी हम अज्यूम करते हैं, आधा स्टोरी हमें पता होता है, and we create a problem for us. But the best thing is कि अज्यूम भी मत कीजिए, don't think so much. जितना आपको समझ आ रहा है, जितना आपको दिख रहा है, जितना यूनिवर्स आपको दिखा रहे हैं, बस उतना ही ऑब्जर्व कीजिए and wait for the final showdown, wait for the ultimate clarity, क्योंकि वो क्लैरिटी आपको मिलेगा, वो कंक्लूजन, वो क्लैरिटी, वो जो भी आप चाहते हो वो आपको मिलेगा। But you have to be patient, don't assume things. आधा स्टोरी अपने से मत बनाइए, let universe reveal the reality, the truth. ठीक है, so those were the messages for you guys, and I hope that this helps you. I hope that this gives you some happiness and clarity. Thank you so much for watching. अच्छा लगा हो तो ज़रूर बताइए, like, share, comment and subscribe if you are new here. Of course, be a part of this family, and मैं आपसे फिर मिलूंगी एक और रीडिंग के साथ। Till then, take care and goodbye.